है आप है आप है अप्रेंट तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में तो आज हम लोग बताएंगे इसी लेटप में का बैक पर में खोला जाता है प्रेंट सबको यह नहीं आता है और यह फ्रेंट्स महेंगी चीज़ है और ज्यादा इदर उदर करने पर टूट ज समाझ लिए और इसको कैसे खुला जाएगा और अराम से हम खुलेंगे इसको और आप भी कोई जनली बाजी नहीं कीजिए नहीं तो टूट जाएगा तो फिर दिकत हो जाएगा फ्रेंट्स मैटेरियल में आपको खुलने के लिए ऐसा स्कूरू ड्राइबर का सेट मिल अगर आपको चाहिए तो मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्समें दे दूंगा और फ्रेंट्स यह मैंने देट्सओ का बिंग बिलेंडे में खरीदा था तो यह काम का वहाथा इसलिए मैंने ले लिया था फ्रेंट्स आपको यहीं वाला स्कूरू ड्राइबर होना चाहिए नहीं तो मतलब आता है बढ़ियां बढ़ियां भी वह भी यूज कर सकते हो इननी के हते आते रींज पीडा से लेके घुचा दीजिएगा तो चलिए फ्रेंट्स खोलते हैं इसके स्कूरू को तो पहले आपको यह ले लेना है स्कूरू ड्राइबर और देख लेना है कि कौ जबर जस्ती नहीं करनाा है घ्राम हो सकता है तो फ्रेंट्स यह हमारा जो लेटाफ है इस ज़िए जरनरेशन का है जो कि आपको पता हो तो यह तो विंडोस determ से और इसके साथ यह चार जीवी रे 느已經 के साथ आता है और वर्ञटी वीँ का hesitant लगा हुआ है जो की वह सीडिवा लावता है जोगी फ्रोड़ा स्लो होता है यहां पर हमने इसमें 256 जीवी का एसे डीवी लगाया हुआ है उससे इसका स्पीड बहुत ही ज्यादा फास्ट हो गया था और इसका रेम कैपसिटी फ्रेंट्स एड़ जीवी तक है और इसमें पहले से चार्जी भी लगा हुआ है और मैं इसमें और चार्जी भी लगाने वाला हूँ इसको हलके हलके करके आपको सारे स्कुरू बाहर कर ले ले हैं कोई भी फ्रेंट्स इसमें छोड़ियेगा मत नहीं तो खराब हो जाएगा फ्रेंट्स आप ध्यान से करिएगा क्योंकि यह थोड़ी महेंगी चीज़ है यहां पर इसकुरू है और फ्रेंट्स इसको अभी इतना ही नहीं फ्रेंट्स इसमें और इसकुरू है जो की छिपाया हुआ है आप देख सकते हो फ्रेंट्स यह पहले आपको बैटरी ऐसे करके और यह ऐसे करके अगर आपने बैटरी निकलता हो तो फ्रेंट्स बाहर कर ल दिकत हो सकता है प्रेंट्स ऐसे ही इरर भी कर लेना है और यह आपका रवर है जो की स्लाइड होने से बचाता है मतलब एक जब ग्रीब बना रहा है प्रेंट्स उसके साथ ही यहाँ पर और दो स्कुरू देखने को मिल जाते हैं आपको तो फ्रेंट्स इसमें टॉटल बारा स्कूरू दिये हुए थे और आपको Tg zooming लेना है एजिली ऐसे करके और फ्रेंट्स मैंने इसमें असे लगाया था तो इसमें अब का सब नगी हम नहीं करेंगे इसको यहीं पर रखते हैं और चले इसको खोलते है तो फ्रेंड्स पहले आपको क्या करना होगा iye कुछ अच्छा आपको जैसे पेपर होगा और यह तोलिया बगेरा रख लेना होगा यह यह सबसे अच्छा नहीं हो सकता कुछ और उसको और कॉछ और काम क्राइद लगने से बचाना है और आपको यह ऐसी करके थोड़ा सा यहां से जैसे फुलता है फ्रेंड उसको ऐसे करके धीरे अइसे छोल ले आपको ATM काड होगा और जैसे की आइकाड रहेरा होता होगा तो आपके वस्ट यह मैं ऑख भाहर निकल जाता है और गजा जाएगा प्रेंट्स मैं इसको बंद कर ले ना है और यह बाहर निकाल लेना तो फ्रेंट्स जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमारा धौकनी है मतलब और वह बाहर आ चुका है आपको ऐसे माइक्रोफाइबर टाइप का क्लॉस लेना होगा और यहां पर फ्रेंट्स गंदगी है जो कि आपको साफ कर लेना है और यह अच्छे से साफ कर लेना फ्रेंट्स क्योंकि यह हमेशा रोज खुलता नहीं है और खुला है तो गलई मैंबर को शाथ के साफ कर लेना है और को साफ कर लेना है आपको फ्रेंट्स सबाई आप देख लीजिएगा आपके हिसाफ से मैंने जैसे कहा कि आपको साप कर लेना है आप अपने हिसाब से देख सकते कि धर गंदगी वगएरा लगी हुई है अच्छे से हलके हाथ से साप करना है तो तूट जाएगा इसमें बहुत ही ज्यादा नाजुक सा पार्ट है और यह अभी थोड़ा सा लौक का दिकत आ गया इतने अराम से खोलन है आपको यह ट्रीमर वाल अपरा से फ्रेंट्स हावा अंदर अंदर करता है तो ठंडा होने के लिए मतलब बाहर करता है तो ठंडा होने के लिए यह ज्यादा इसमें वह हो जाता है डॉस्ट ज्यादा जमा होता है फैन में ही और इसी के वज़े से अंदर भी जाता है और नहीं तो वह बाहर से वेंट होता है से सिम्पल सा खुला हुआ उसके भी अंदर जाता है आपका डॉस्ट और फूक लेना है देख सकते हो कितना क्लीन हो गया और इधर से एकदम निकला है पूरा एकदम धूर इसको अच्छे से साप कर लेना यह वाला ब्रस जो कि आपको ट्रीमर में मिल जाएगा नहीं तो तूथ ब्रस भी चलेगा नहीं रहेगा तो क्या करिए हमारा फैन देख सकते हैं क्लीन हो चुका है और यह मेरे लेप्टॉप में पहले से ही चार जीवी का एसेज़डी मतलब एसेज़डी नहीं लगा हुआ है और मैंने इसमें एक्स्टेंड किया था फ्रेंट्स यहां पर मैं यहां पर मेरा वन टीवी का हाड ड्राइब दिया अगहां मेरे लेफ्म पहले में तो यहां पर मैंने यहां पर लगा दिया है और यहां इसके साथ यह यहांalen मिलता है और यहांad लग चुका है और इसके वजए से मैं यह भी जगा यूज हो गया और यह यहां पर चलाएगा देख सकते हो आप यहां पर आकर कस जाएगा तो फ्रेंट्स यह बाहर बाहर नहीं आएगा और आप इसमें आप वो लगा सकते हो और यह यह यहां पर हमारा स्टीट के बारे में भी मैं कभी और करता है और इसी से यह प्रोसेशर को ठंडा करता है जितना ही तेज आपका मतलब इतु काम Care गा olan यहां पर आप उसका धेख देख सकते हैं यह यह दिया हुआ है कि किद्या चलेगा यह आपका डिस्पेगнал रहा है ब्लैक ब्लैक जुकी के तरफ से ऊदर नीचे जाएगा और यह हमारा 240 GB का कुर्सियल का SSD है फ्रेंट्स 2.5 है जो कि स्पीड है फ्रेंट्स यह ज्यादा तेज चलता है यहाँ पर पहले हमारा यह एस डीडी लगा हुआ था जो की आप देख सकते हो और यहां के साथ मिलता है और आप लगा सकते हो तो देख सकते हो यहां से यह ribbon केबल से connect हो जाता है और यहां पर friends सारे चीज़े copper यह गोल्ड का यूज किया हुआ है friends इसका जितना ही अच्छा metal होता है उतना ही अच्छा fast यह काम करता है आपके phone में भी gold का प्रयों किया होता है friends यहां पर आपको speaker दो देखने को मिल जाएगा यह sound output के लिए यह तो पता ही होगा और यह ribbon केबल से connect है USB वाला और यह आपका PC भी है friends यही इसका मतलब main processing करता है और यह साथ GPS है क्या तो यह साथ GPS है और यह connect होने वाला है आप एंटीना देख सकते हो और यहां पर आपको यह cell देखने को मिलेगा लोग सचेंगे cell क्यों दिया हो है और यह बटन जो दिया होता है और यहां पर नीचे आपको देख सकते हो यह touchpad है और यह एक friends कभी हमारे YouTube पे आपको इसका भी और इसके बारे में क्या होता है वो भी वीडियो दिखने को मिल और कौन सा आपको लगाना चाहिए और फास्ट होता है इंग इस We're होता है तो फ्रेंट्स चलिए हम लोग इसको लगाते हैं ठीढ़े आज अब आपको यह अच्छे से लगा लेना भी कई पिर उसके बाद कर सके आपको